जय हिंद दोस्तों, नमस्कार साथियों, मैं आपका अपना chiinu saidpur एक बार फिर आपके साथ chiinu saidpur physical training foundation Modinagar में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपको रोज़ खुशखबरी के साथ आते हैं, परंतु लेकिन आज हम आए हैं एक दुखद घटना के साथ। बहुत ही दुख की बात है कि शहीद Amritpal singh, जिनको शहीद का दर्जा नहीं दिया गया, पूरी वीडियो आप देखेंगे, उसमें सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी, तो वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो के देखने के बाद आप इस पे कमेंट्स करके बताएं कि ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, मैं बात पे आता हूँ, अपनी टॉपिक पे आता हूँ, जो बात है आज। दोस्तों, एक बंदा भर्ती हुआ 2020 में, जो Agniveer के तहत भर्ती हुआ, उसका नाम था Amritpal singh, जो कोसीकला का रहने वाला था, जो ड्यूटी पे चढ़ा हुआ था, यानी कि उसकी ट्रेनिंग भी पूरी हो गई थी, सारा सिस्टम खत्म हो गया था। अब जो उसकी ड्यूटी चल रही थी, ड्यूटी चल रही थी रजौरी, जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है। उसके दौरान अब देखो, ड्यूटी के दौरान उसकी डेथ हो गई, यानी कि उसकी मृत्यु हो गई। अब देखते हैं, वो बताया जा रहा है कि वो हादसे में हुई है, परंतु मैं एक चीज कहना चाहूंगा दोस्तों कि वो चाहे गोली उसकी गोल, चाहे गोली उसकी बंदूक से लगी है, चाहे गोली किसी की बंदूक से लगी है, उसका शव, शहीद का शव प्राइवेट एम्बुलेंस में लाया गया। दो आदमी army के, वो भी सिविल ड्रेस में आए, और ना ही शहीद का दर्जा दिया गया और ना ही प्राइवेट सरकारी एम्बुलेंस में आए और ना ही सलामी दी गई। तो मैं दोस्तों एक चीज़ और कहना चाहूँगा आपको, उसमें बताया जा रहा है कि उसे गोली अपनी ही बंदूक से लगी। दोस्तों, army की एक पॉलिसी थी कि भाई आप लोग army की प्रॉपर्टी हो। जब army में बंदा भर्ती हो जाता है तो army की प्रॉपर्टी हो जाता है, और army की प्रॉपर्टी होने के बाद चाहे उसके साथ कैसी भी दुर्भाग्यपूर्ण हादसा हुआ हो, चाहे दुश्मन की गोली लगी हो, चाहे वो वहां पे बीमार हुआ हो, कोई भी, उसे शहीद का दर्जा मिलना चाहिए। आप मुझे इसका जवाब कमेंट्स में दें, मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। मेरी नज़र में मिलना चाहिए। नंबर दो बात दोस्तों, मेरा सरकार से एक और अनुरोध है कि इस अग्निपथ स्कीम में अगर कोई ऐसा प्रोसीजर है कि भाई अग्निपथ स्कीम में कोई प्रोसीजर बनाया हुआ है कि भाई अगर आप शहीद होते हैं तो आपको ऐसे ही लाया जाएगा, तो मैं इससे हाथ जोड़ के आपसे अनुरोध करता हूं कि इस अग्निपथ स्कीम में से इस प्रोसीजर को हटाया जाए जल्दी से जल्दी। क्योंकि एक जो बंदा होता है वो अपनी सारी फैमिली को छोड़ के जाता है, एक परिवार का एक सदस्य होता है। आप सरकार के लिए या आतंकवादी के लिए या मरने वाले, मरने देखने वाले के लिए वो केवल एक सिपाही होता है, लेकिन वो अपने घर का एक चिराग होता है।
वो अकेला घर में था वारिस, उसके बाद कोई भी नहीं था। और दोस्तों वो वहाँ पे शहीद हो गया। इसलिए गया था वो देश की सेवा करने के लिए कि मैं जाऊंगा और एम्बुलेंस, अगर मेरी मृत्यु हो जाती है, मैं शहीद हो जाता हूँ तो मुझे शहीद का दर्जा भी नहीं दिया जाएगा और मुझे प्राइवेट एम्बुलेंस में केवल दो सिपाही, वो भी सिविल वर्दी में लेकर आएंगे और मेरे, मेरे को कांधा अपने गांव वालों को देना पड़ेगा, ना कि सरकार मेरा कोई बोझ उठाएगी, ना कि सेना मेरा कोई बोझ उठाएगी। मैं आपसे ये अनुरोध करना चाहता हूँ, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप लोग ये बताएं कि शहीद का दर्जा मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। दोस्तों मेरी नज़र में शहीद का दर्जा मिलना चाहिए। Amritpal singh के साथ, शहीद Amritpal singh के साथ बहुत गलत हो रहा है, उन्हें न्याय मिलना चाहिए और न्याय के लिए अगर हमें भी कुछ करना पड़ेगा दोस्तों, हम भी आपके साथ हैं। सब पूरा युवा, पूरा युवा आपके साथ खड़ा है और जो भी करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि भाई कोई प्रोटेस्ट करेगा, कोई वो करेगा, परंतु उन्हें वो दर्जा मिलना चाहिए शहीद का। क्योंकि अगर आप सेना में भर्ती हैं तो अंदर आप सेना में भर्ती, सेना की प्रॉपर्टी है, कैसे भी आपकी डेथ होती है, आप लोगों को शहीद जरूर बोलना चाहिए, जरूर मिलना चाहिए। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी ठीक लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।